झोपड़ी_की_बेटी_का_आलीशान_ससुराल। एरी मेरी प्यारी धन्नो, आजा आजा नहा ले। आज तो हम अपनी धन्नो को चमका ही देंगे। जल्दी नहा ले, फिर देख मैं तुझे हरी हरी घास भी तो चरवाऊंगी। अरे ओ निकिता, ओ निकिता बिटिया, जल्दी आबो, तुम्हारे बाबूजी को चाय भी देनी है, जल्दी बनाबो। आई माँ। ए धन्नो, तू यहाँ धूप में सूख, जब तक मैं चाय बनाकर आती हूँ फिर तुझे घास दूंगी। निकिता घर में जाकर चूल्हे पर चाय बनाती है। ओहो, ये लकड़ियां तो खत्म हो गई हैं। बाबूजी, मैंने आपको कहा था ना कि आप लकड़ी ले आइए, लेकिन आप लाए ही नहीं।
अरे निकिता बिटिया, हमको याद ही नहीं रहा। क्या है ना, बूढ़े हो गए हैं, ध्यान नहीं रहता।
कोई नहीं, आप थोड़ा सा इंतजार करिए, मैं लकड़ियां लेकर आती हूँ। निकिता कुल्हाड़ी उठाए पास के जंगल से लकड़ियां काट कर इकट्ठी करके घर ले आती है। फिर चाय बनाकर अपनी माँ बाबूजी को देती है। अरे धन्नो, मुझे तुझे चारा खिलाने में समय लग गया, मैं चारा खिला देती हूँ। यहाँ पर घास के तिनके कैसे पड़े हैं, तूने पहले ही खा लिया है क्या? अच्छा मानी। हाँ, तो तुझे क्या लगा था तू बाकी के काम करेगी तो तेरी धन्नो को मैं भूल जाऊंगी? हम सबका ख्याल रखती है, तेरी धन्नो के लिए मैं इतना तो कर ही सकती हूँ ना। अच्छा, अब तू भी धन्नो मेरी और माँ की बात समझने लग गई है, है ना? अच्छा, अब मैं कुएं से पानी ले आती हूँ, तू आराम कर। नहीं माँ, कुएं से मैं पानी ले आऊंगी। निकिता कुएं से पानी भरने चली जाती है। ये सब देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि झोपड़ी के घर में रहने वाली गरीब निकिता अपने माँ बाप का कितना अच्छा ख्याल रखती है। वो अपने माता पिता की इकलौती समझदार लड़की थी। कुएं से पानी लेकर वो घर आ जाती है। माँ, ये लीजिए, मैं पानी ले आई हूँ। आह, दीदी, दीदी मुझे बहुत प्यास लग रही है, मेरा घर बहुत दूर है, मेरे को चोट भी लग गई हाथ में, आप पानी पिला दो मुझे थोड़ा सा। अच्छा दिखाओ, यहाँ बैठ जाओ, मैं पानी लेकर आती हूँ। निकिता घड़े से पानी लेकर उस बच्चे को देती है और उसकी चोट पर हल्दी सरसों का तेल लगाकर कपड़ा बांध देती है। अब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, और छोटा सा जख्म था, कल तक ठीक हो जाएगा। शुक्रिया दीदी, मैं जाता हूँ, बाय। निकिता बच्चे को किस करके भेज देती है। ये सब होता हुआ बाइक पर बैठकर सुमित देख लेता है।
अरे वाह, ये लड़की कितनी सुंदर और मददगार है। एक छोटे से बच्चे की कितने प्यार से मदद की। मुझे अपनी जिंदगी में एक ऐसी ही लड़की की तलाश थी। काश इससे मेरी शादी हो जाए। कोशिश करता हूं।
सुमित बाइक खड़ी करके उसके पास जाता है।
सुनिए, आपको पता है ये रास्ता कहाँ जाता है? दरअसल मैं रास्ता भटक गया हूं।
अ, कोई नहीं जी, यहाँ से आप सीधा रास्ता जाएंगे, आगे कट आएगा, वहां से आपको दूसरा रोड मिल जाएगा।
शुक्रिया। क्या थोड़ा पानी मिल सकता है? गर्मी के मारे मेरा गला सूख रहा है।
जी, लाती हूँ। निकिता उसे भी पानी लाकर देती है। इतने में महेंद्र को बहुत ज़ोर से खांसी आने लगती है और वो बेहोश हो जाता है। बाबूजी बाबूजी क्या हुआ? माँ, लगता है इन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा।
आप चिंता मत कीजिए, मैं एक डॉक्टर को जानता हूँ। इन्हें बाइक पर लेकर चलते हैं, आप इन्हें पीछे पकड़ लेना, जल्दी पहुँच जाएँगे।
निकिता सुमित के पीछे अपने पिता को बैठा देती है और लास्ट में खुद अपने पिता को पकड़कर बैठ जाती है। फिर सुमित डॉक्टर के पास ले जाता है, जहाँ वो चेकअप करके दवाई दे देता है।
डरने की कोई बात नहीं है, अब ये होश में भी आ चुके हैं। बुढ़ापे में ऐसा हो जाता है, खाया पिया नहीं था इसलिए बेहोश हो गए।
बाबूजी, आप टेंशन क्यों लेते हो और ठीक से खाते पीते क्यों नहीं? वो तो अच्छा हुआ ये टाइम पर यहाँ ले आए। आप बहुत भले मानस हैं, बहुत बहुत शुक्रिया।
अरे नहीं, इसकी क्या ज़रूरत थी, ये तो मेरा फ़र्ज़ था इंसानियत के नाते। शुक्रिया बेटा, तुम बहुत अच्छे हो। आइए, मैं आपको घर छोड़ देता हूँ।
फिर सुमित बिठाकर दोनों को घर छोड़ देता है। दोनों एक दूसरे का नाम पूछते हैं, फिर सुमित वहाँ से निकल जाता है। उसके ख्यालों में सिर्फ़ निकिता ही आ रही थी। कुछ दिन बाद वो फिर हालचाल जानने के बहाने वहाँ आ जाता है, जहाँ टूटे हुए चूल्हे को निकिता मिट्टी से लीप रही थी। अरे बेटी, म, मैं कर देती हूँ, तू घर का सारा काम कर लेती है। अरे थोड़ा मुझे भी करने दिया कर। नहीं माँ, मैं हूँ ना।
अरे आप ये भी करती हैं निकिता जी?
हाँ जी करती हूँ, पर सुमित आप यहाँ कैसे?
हाँ, अंकल जी की तबीयत जानने आया था। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ बेटा।
उस दिन सुमित की निकिता के परिवार से काफ़ी ज़्यादा बातचीत होती है, जिसके बाद आना जाना लगा रहता है। वो एक आलीशान बंगले का रईसज़ादा बेटा था। उसका आना जाना निकिता के घर में शुरू हो जाता है, जहाँ दोनों का प्यार भी बढ़ता है और इस बीच बात यहाँ तक आती है कि सुमित शादी करके उसे अपने आलीशान बंगले में ले जाता है। ये देख उसके माता पिता सरोज और ब्रिजेश बिल्कुल खुश नहीं होते हैं। सुमित, ये सब क्या है? गरीब झोपड़ी की लड़की को तू उठाकर ले आया है और ये वरमाला? कह दे सुमित, कह दे कि ये शादी झूठ है, तू मुझे परेशान कर रहा है ना?
नहीं माँ, आपने बिल्कुल ठीक समझा, मैंने शादी कर ली है निकिता से। माँ, एक बार विश्वास करके देखिए, वो बहुत अच्छी लड़की है, बिल्कुल ऐसी कि घर को संभाल के रखेगी। लेकिन यह गरीब झोपड़ी की बेटी हमारे घर की शोभा को खराब कर देगी। क्या इस चीज़ का एक बार भी ख्याल नहीं आया तेरे दिमाग में? आया था पिताजी, पर प्यार के आगे हार गया। माँ, एक मौका तो दीजिए।
इस गरीब झोपड़ी वाली को मौका देकर क्या करूँ? ये यहाँ के लग्जरी घर में कैसे रहेगी? इसे तो वॉशिंग मशीन भी चलानी नहीं आती होगी। इसके झोपड़पट्टी में तो होगा ही नहीं। पर माँ जी, आप मुझे मौका दीजिए, मैं सब अच्छे से कर लूँगी।
सरोज बहू का गृह प्रवेश करो, क्योंकि अब बात हमारी इज्जत की है।
फिर दिल पर पत्थर रखकर सरोज झोपड़ी की बेटी का गृह प्रवेश करती है। इसके बाद सब अपने कमरे में चले जाते हैं। अगले दिन जल्दी उठकर निकिता किचन में जाती है, पर उसे गैस चलाने नहीं आती। हे प्रभु, मेरी मदद करो, मैंने आज तक सिर्फ चूल्हे पर काम किया है। ये इतनी बड़ी रसोई, इतना आलीशान घर, मैं कैसे सब संभालूं?
चिंता मत करो, मैं हूं ना। इस लाइटर से गैस को ऐसे जलाओ। और ये रहा सारा राशन का सामान, दाल, चावल, चीनी, दूसरी तरफ मसाले रखे हैं और ये फ्रिज है, इसमें सारी सब्जी और फल मिलेंगे तुम्हें।
अरे वाह, मुझे तो गैस चलानी आ गई। सुमित, मेरे पास रहो ना, ताकि मैं काम कर पाऊं। करूंगी मैं ही सारा, बस तुम बताना।
हाँ ठीक है जान।
सुमित वहां ठहर जाता है और निकिता सारा खाना तैयार करके डाइनिंग टेबल पर लगा देती है, जिसे खाकर ससुराल वालों को बहुत अच्छा लगता है। हम्म, खाना तो अच्छा है, इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने तुझे अपना लिया। हम्म।
लो बहू, ये तुम्हारा शगुन, जिसे देना हमारा फर्ज बनता है।
शुक्रिया पापा जी। मुझे एक पार्टी में जाना है तो मैं जा रही हूँ। बहू, तू ख्याल रखना। सरोज जैसे ही जाती है उसकी सैंडल टूट जाती है। ओ my God, मुझे पार्टी के लिए लेट हो रहा है और मेरी ये फेवरेट सैंडल है, कैसे जोड़ूं? अब इसका कुछ नहीं हो सकता। माँ जी, मेरे पास एक तरकीब है, आप सिर्फ पाँच मिनट रुकिए, मैं इसे जोड़ती हूँ। निकिता एक गोंद से फौरन सैंडल को जोड़ देती है और सुंदर सुंदर सितारों से दोनों को सजा देती है, जिससे उसकी सैंडल और ब्रांडेड लगती है। अरे वाह बहू, हम्म, म, म, मेरा मतलब फिर उसको तुमने ब्रांडेड बना दिया है। वेरी गुड, अब मुझे जाना है। सरोज के बाद ब्रजेश और सुमित भी घर से चले जाते हैं और वो घर में रहकर अलग अलग बड़े बड़े कमरे देखकर हैरान होती है। एरी मोरी मैया, आलीशान ससुराल का एक कमरा इतना बड़ा है कि मेरी गरीब झोपड़ी इसमें आ जाए। मेरे ससुराल वाले कितने अमीर हैं, बड़ा सा झूमर, इतनी सारी चीज, पर मुझे कुछ भी चलाना नहीं आता। वक्त गुजरता है। निकिता अपने ससुराल वालों का धीरे धीरे दिल जीत लेती है, पर उसी के साथ सुमित और ब्रजेश का बिजनेस ठप पड़ जाता है। अब उनके अकाउंट में बिल्कुल भी पैसे नहीं थे, न घर में खाने का राशन था।
भगवान, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, सड़क पर आने के दिन आ गए हैं। वो तो शुक्र है कि हमारे पास ये घर है। पिताजी, हमने सारे पैसे बिजनेस पर लगा दिए, अब बर्बाद हो गया। कुछ बीस लाख हैं पर वो हमें अभी नहीं मिल सकते मेरे बैंक के, जब तक मैं तीस का नहीं हो जाता।
मैं भी परेशान हूँ, पर भूखे पेट मेरा दिमाग नहीं चल रहा। बहू, कुछ बना दे। माँ जी, गैस सिलेंडर खत्म हो गया है और खाने के लिए कुछ भी नहीं है और टंकी में पानी भी नहीं है, ना पानी पी सकते हैं ना कपड़े धो सकते हैं।
हे भगवान, अब हम कैसे रहेंगे, क्या खाएँगे पिएँगे?
मेरे पास एक तरीका है माँ जी पापा जी, घर तो है ही हमारे पास और पास के टूरिस्ट की जगह भी है, तो क्यों ना हम अपने घर के कमरों का किराए पर दे दें, जिससे हमें एक दिन, दो दिन या महीने भर के लिए पैसे मिल जाएं। उससे हम अपना घर का खर्चा चला लेंगे। और पानी मैं पास के कुएं से ले आऊंगी और चूल्हे पर खाना बनाकर खाएंगे। मैंने कुछ पैसे बचाए थे, मैं सब्जी ले आती हूँ।
क्या सच में बहू ऐसा हो सकता है?
हाँ पापा जी। फिर निकिता बंगले के बाहर पांच हजार रुपये एक कमरे का किराया वाला बोर्ड लगाती है। फिर कुएं से वो पानी भरने जाती है तो सुमित उसके हाथ से बाल्टी लेकर खुद कुएं से पानी भरने जाता है। दूसरी तरफ बोर्ड देखकर चार पांच लोग उनके आलीशान बंगले में कुछ समय के लिए आते हैं, जिनके पैसे उन्हें मिल जाते हैं। इतने में निकिता छत पर चूल्हा तैयार कर लेती है और खाना पकाकर गर्मा गर्म ससुराल वालों को खिलाती है।
बहू, मुझे एक बात समझ में नहीं आई, हमारे आलीशान बंगले में इतनी जगह है, फिर भी तूने चूल्हा छत पर क्यों बनाया?
ताकि पापा जी चूल्हे के काले धुएं से घर की दीवारें खराब ना हो और आपको गरम गरम खाना मिल जाए, इसलिए मैंने यहीं पर ही चटाई बिछा दी। बहू माफ कर दे मुझे, मैंने तुझे कितना कुछ कहा और बोला, उसके बाद भी तूने हमारी ऐसी हालत में मदद की है। और सच बताऊं, मुझे ये चूल्हे का खाना बहुत अच्छा लग रहा है। शुक्रिया माँ जी। वाह बहू मान गई, गरीब झोपड़ी की बेटी होकर भी तूने अपने आलीशान ससुराल को तबाह होने से बचा लिया। <laughs> इस तरह आलीशान ससुराल वाले गरीबी में भी छह महीने निकिता के बदौलत सुविधा पूर्वक बिताते हैं, जिससे उनका खर्चा निकल जाता है और सुमित के तीस वर्ष होने पर बीस लाख रुपए वापस मिल जाते हैं, जिससे वो दोबारा बिजनेस स्टार्ट करके खुशी खुशी रहने लगते हैं।